Chetan Bhagat ने Sushant Singh Rajput के बारे में कई बातें कही हैं। जी हाँ, अब आप सोच रहे होंगे कि Chetan Bhagat और Sushant Singh Rajput का क्या रिलेशन है। मैं आपको बता दूं कि सुशांत के करियर की शुरुआत Chetan Bhagat की बुक से ही हुई थी। जी हाँ, यानी कि Kai Po Che was based on Chetan Bhagat one of the books and Chetan Bhagat ने हाल ही में इंटरव्यू के दौरान सुशांत के बारे में कई बातें रिवील की। चलिए आपको बताते हैं इस बारे में। Well hello guys, welcome to Moviez Adda. मैं हूं ज्योति नाहक। बता दूं आपको कि Sushant Singh Rajput के करियर की शुरुआत अभिषेक कपूर और सुशांत, इन दोनों ने काई पो चे फिल्म में सुशांत ने डेब्यू किया और अभिषेक ने उस फिल्म को डायरेक्ट किया और ये फिल्म बेस्ड थी Chetan Bhagat की बुक पर। जी हाँ, मैं आपको बता दूं कि उन्होंने कहा कि काई पो चे जो है वो गोधरा राइट्स पर थी कहीं ना कहीं, और जिस वजह से इस फिल्म को कोई और नहीं करना चाह रहा था, लेकिन ये लोग राजी हुए और Kai Po Che became such a big hit. उसके साथ साथ Chetan Bhagat ने भी कहा कि मैं अच्छी तरीके से जानता हूं कि Half Girlfriend अर्जुन कपूर से पहले half girlfriend was offered to Sushant Singh Rajput. जी हाँ, ये बात अब तक कोई शायद नहीं जानता था, लेकिन Half Girlfriend Sushant Singh Rajput को ऑफर हुई थी originally, but due to some reasons, due to some work वो ये फिल्म नहीं कर पाए और ये फिल्म चली गई अर्जुन कपूर की झोली में। लेकिन मैं आपको बता दूं कि कहीं ना कहीं ये चीजें सुशांत को काफी अफेक्ट करती थी। Chetan Bhagat ने कहा कि मैं जितना उस लड़के को जानता था, उसका सात आठ साल का करियर था और उसमें मैं उसको कम से कम पाँच चार पाँच साल से जानता था, और मैं जितना उस लड़के को देखा है मैंने, वो बहुत ही अडोरेबल, बहुत ही चाइल्ड लाइक, बहुत ही एक मासूमियत थी उसमें, बहुत एक बचपना था। सो ये सारी बातें Chetan Bhagat ने Sushant Singh Rajput के बारे में कही। अब आप मुझे बताइए कि आप कितना कुछ रिलेट करते हैं इन बातों से। This is Jyoti Nahak signing off.